मैं अचारव मोजूबे जोतिस आसा मतलब संपूर्ण जोतिस में आप सबीका हार्दिक स्वागात अबरभिनेंदर करते हैं आज हम बात करेंगे लाजुवर्त रत्न की बारे में लाजुवर्त रत्न एक लेकिन फाइदे अनेक और अनेक कुंडुली में मुझूद दुस यूग प्रभाव को खत्म करके सुफल की प्राप्ति करवाता है इसके बारे में आपको आज हम बताएगे तो आगे बढ़ने से पहले फिर बताते हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बिल आइकान बटन को जरूर दबा दीजिए जिससे की नए वीडियो जैसे पड़े आपको सूचनाय जरूर मिले और आप भासी रत्न के बारे में जानकाली चाहते हैं तो दिये गए गए मुबाल लंबरों पर आप संपर करें या लिंक को फाल्लू करें तो साथियों अब हम आते हैं लाजवर्त में अगर देखते हैं तो यह सनी राहुग और केतु परत रहें तो आगे हमने बहुत सारे वीडियो में लाजवर्थ रत्न के वारे में बताया है फिर आपको बताते हैं अगर आपके उपर सन की साड़े साती चल रही है तो अगर आपको परसानी आती है आपने नीलम रत्न धारण किया है फिर भी परसान आउतरने लगेंगे लेकिन लाजवर्थ रत्न क्या होता है यह डिफेंस मोड में होता है आपको जो भी सन से समंदित पीडाएं मिल रही है उस पीडा को सांथ करता है और आपके अंदर हिमत देता है कि जो परसानिया है वह दूर कैसे हो उससे लड़ने की ताकत दे देता है और नए रास्ते आपको सुझाता है लाजवर्थ रहा है और अगर आपको कहिन कहीं सन की महादसा में पीड़ा है यह सनिग्रह आपको सात्मी अस्थान पर बैठ करके साधी के मामलों में परसानी खड़ी कर रहे हैं आपकी कुरुली में नीच के रासी पे हैं जिस अगर आपको सनिग्रह कहीं से भी प्रसान कर रहे हैं तो आप लाजवर्थ रत्नों को धारण करें इसकी अरवन हम बताते हैं अगर आपकी कुंडली में कहीं भी सनी के साथ में चंद्रमा है अर्थार्थ विश्योग बन गया है और तो आपको जह जो भी काम कर लेजिए च इवन बिकार है तो आपको वहां पे भी लाजवर्थ रत्नों को धारण कर लेना है क्योंकि सनी का प्रभाव जब डाउन होगा तो चंद्र ग्रह आपका अच्छा होगा और चंद्र होता है मस्तिस का कारण आपको किसी भी तरीकी पेसे टेंसन या परसानी नहीं रहेगी सन एकसर हमने देखा है सतर परसंट लोग घंटरी में जाते हैं पहुंद ज्यादा कमाते हैं लेकिन पर्यौर्प नहीं मिल पाता है अपने परियुअर का सुस्प नहीं बचों का सुक नहीं कोई ने कोई परसानी बनी रहती है तो आपको यहां पे भी लाजवर्थ रत्न को को धारन करना है अगर किसी की केतु की महादसा चले अंतर दसा चले गोचर चले ऐसे बैक्ति बहुत परसान हो जाते अपने तो साथी छोड़ देते हैं जब अपने साथ छोड़ देते हैं तो ऐसे बैक्तियों को अच्छा करने के लिए भी ऐसे मौके पे हमें लाजवर्ट र उनकी में प्रावलम्ती बहुत अच्छा सा कारोबार था, सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन वो परसान थे, कि उनके चलते चलते सारे कारोबार ठप हो गए, जो साथी उनको कंदे से कंदा मिला करके रहते थे, वो साथ छोड़ दिये, यहां तक कि अपने भाई बंद भी साथ छोड़ दिये, वो अग्यक्ति जहां भी जाता था, उसके साथ में लोग अच्छा सा ब्रताव नहीं करते थे, बहुत सारे उपाय कर लिए, प्रत्न कर लिए, तो एक दिन हमारे लखनव कार्याले आये, और हम से मिलने के लिए, तो हम उस दमपत्ति की कुंडली द दमपत्ति में पहनने के लिए बोला, लेकिन सुक्लपच में, ब्रेश्पतिवार के दे, और इसके साथ में कुछ छोटे छोटे उपाय बताए, जिससे केतु ग्रह का फल को अच्छा किया जा सके, मतलब जो दूस प्रभाव फल दे रहा था, उसको अच्छा कर दे, और ब्यक्तियों का धीरे-धीरे कारोबार फिर उनको फायदा होने लगा, और ऐसे ब्यक्तियों का, जब मेल के दौरा हमें पत्र मिलता है, तो बड़ी आत्म संतुष्टी हमें होती है, कि इस्वर की किरपा से, जो इन्होंने उपाय किया, और उनको सखल हुआ, इसका हम इस्थान पे राहु बैठा है, बच्चा तो जूर बोलने लगेगा, हो सकता है कि सराप का भी शिवर करने लगे, इसके भीशेश ध्यान रखिएगा, इसकी अलामा अगर आपकी कुंडली में राहु गरहा धनुरासी के बैठ गया, तक भी आपका समय बरबाद कर देगा, राहु गरहा अगर आपकी दसा चल रही है और कहीं विप्रीत प्रभाव में हैं, तो राहु आपको खरा भी करेगा, लेकिर राहु अच्छा गरहा है, मैं कहता हूँ बहुत ही अच्छा गरहा है, देता बहुत है, लेकिन ऐसे विक्तियों को अगर राहु को खतम करता है, अगर यूटूब पे किसी ने पहला वीडियो लाजवर्त रत्म के बनाया है, तो हमने बनाया है, आप सच भी कर सकते हैं, इसलिए अब हम उसके अक्त्याजिक प्रभाव को लेकर के आ रहे हैं, क्योंकि हमने 3-4 सालों में जिसको भी लाजवर्त रत्म दिय साथी आपको अपने जोखा दे देते हैं, आपको परसानिया आजाती है, पैसे की तंगी बनी रहती है, पैसा आता है, चुरी हो जाता है, घर में कला बने रहते हैं, कौर कचेहरी के चक्कल लगाते हैं, तो एक बार आप लाजवर्त रत्म को जरूर धारत करें, अगर आप बताते हैं आज कल रत्न को कुछ रासानिक प्रक्रिया के दौरा कुछ गलत तरीके से निर्माल किया जाता है इससे बच करके रहें सावधान रहें आप हमारे जोतिस आसा काल्याले में भी रत्न लेने के लिए संपर्ख करें साल्टी फिकट यूप साथ में अभिमंत्रि इस आपको जो भी रत्न दिया जाएगा बिल्कुल सुद्ध होगा नेचुरल होगा प्राकृतिक होगा और आपको लाग देने वाला होगा तो साथियों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तब फिर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने लिए हैं तो सब्सक्राइब क करें कि रह Warrior को चाहिए और आपको चाहिए हमारा साह सफलता के लिए अपकी सभलता के लिए तक पर रहेंगे सहयोग करेंगे तो साथियों आप हमसे चुढिए हमिने को engine का बाॉस्स्य बदलेगा तो जैफ्र मिलते हैं चश्षा कि